Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the unlimited struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल the unlimited struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे procedure for hypothesis testing. Research methodology की सीरीज़ में आज का ये डिस्कशन रहेगा कि hypothesis को टेस्ट करने का प्रोसीजर क्या है, किस तरह से जो है हम hypothesis को टेस्ट करते हैं, कौन-कौन से स्टेप जो हैं वो लिए जाते हैं hypothesis को टेस्ट करने के लिए। और इसके साथ हम डिस्कस करेंगे कि कौन स-, कौन कौन से इसके लिमिटेशन है, hypothesis के लिमिटेशन क्या है, hypothesis testing के क्या क्या कमियां हैं जो कि रह जाती हैं रिसर्च में hypothesis testing के दौरान, या जिनके बेसिस पे हम बोल सकते हैं कि hypothesis testing is not the final step of decision making in the research. Video start करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल the unlimited struggler को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिल जाए। हमारा Facebook और इंस्टाग्राम पेज है the unlimited struggler के नाम से, उसको लाइक करें और फॉलो करें ताकि आपको हर एजुकेशनल सेक्टर का अपडेट जो है वो इंस्टेंट मिल जाए। Hand written notes paper 1 और Paper 2 Management के सॉफ्ट फॉर्म में और हार्ड फॉर्म में दोनों में अवेलेबल है, बिल्कुल मिनिमम प्राइसेस पे। आप दिए गए नंबर पे कॉल करके कभी भी जो है हैंड रिटन नोट्स जो है वो ले सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। टेस्टिंग ऑफ hypothesis का मतलब क्या है, what is the meaning of testing of hypothesis. देखिए hypothesis को हमने पहले ही बोल दिया कि एक अजम्पशन होती है। अब वो अजम्पशन जो है वो सटीक होती है रिजल्ट्स के हिसाब से, डाटा के हिसाब से, कैलकुलेशन के हिसाब से वो सही होती है कि नहीं होती है, वो डिपेंड करता है हमारी कैलकुलेशंस के ऊपर। क्या हम टेक्निक लगाते हैं, क्या प्रोसेस फॉलो करते हैं, किस तरह से कैलकुलेशंस करते हैं, किस तरह से डाटा कलेक्ट किया है हमने पहले, ये सारे फैक्टर जो है वो लीड करते हैं hypothesis testing को। इसके बाद भी जब hypothesis testing हो रही होती है तब भी हम ये नहीं बोल सकते कि मैंने जो hypothesis सेट किया है null hypothesis या अल्टरनेट hypothesis वो बिल्कुल सही है। डिपेंड करता है क्या रिजल्ट्स हमारे पास जो हैं आते हैं। तो hypothesis का सिंपल मतलब ये है कि ये टेस्ट करना कि हमारा जो hypothesis है वो वैलिड है कि नहीं वैलिड है, वो इनवैलिड है। मतलब कि जो हमने अजम्पशन लगाई है, जो हम मान के चल रहे हैं कि ऐसा हो सकता है, क्या वैसा एक्चुअली में है कि नहीं है, ये पता करना। कैसे पता करेंगे, इसके लिए हम जो है hypothesis testing का एक प्रोसीजर फॉलो करेंगे। अब बात आती है कि क्या हमारा hypothesis जो है, जो null hypothesis हमने सेलेक्ट किया है वो एक्सेप्ट होगा कि हमारा alternative hypothesis एक्सेप्ट होगा, या हमारा null hypothesis रिजेक्ट होगा या हमारा null hypothesis जो है वो एक्सेप्ट होगा। ये सारा जो क्वेश्चन आते हैं माइंड में, this is called hypothesis testing. Simply हम बोल सकते हैं कि procedure for hypothesis testing refers to all those steps that we undertake for making a choice between two action. दो एक्शन है हमारे पास, या तो null hypothesis है या अल्टरनेट hypothesis है। null hypothesis या तो रिजेक्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। अगर null hypothesis रिजेक्ट होता है हमारा तो अल्टरनेट hypothesis ऑटोमेटिकली जो है एक्सेप्ट होगा। अगर null hypothesis हमारा एक्सेप्ट हो जाता है तो हमारा अल्टरनेट hypothesis ऑटोमेटिकली रिजेक्ट होता है। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि दो चॉइस में से एक चॉइस मनाने को या एक डिसीजन लेने को जो है हम बोलेंगे, जो प्रोसीजर फॉलो करते हैं उसको हम hypothesis testing प्रोसीजर बोलते हैं। अब बात आती है कि क्या प्रोसीजर है वो जिससे हम hypothesis को टेस्ट करते हैं, कौन-कौन से स्टेप लेते हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप लिया जाता है that is formulation of statement. हम सबसे पहले hypothesis फॉर्मुलेट करते हैं, वो अजम्पशन अज्यूम करते हैं और उसको ड्रॉ करते हैं कि ये प्रोबेबल जो है वो कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं या ये चीज़ जो है वो हो सकती है, ये कंडीशन हो सकती है। अब वो hypothesis जब हम फॉर्मुलेट करेंगे उसको भी दो फॉर्म में करेंगे, पहला null hypothesis, दूसरा अल्टरनेट hypothesis. null hypothesis मतलब नेगेटिव जो नहीं होगा, अल्टरनेट hypothesis मतलब वो होगा, ठीक है। दूसरा स्टेप आता है selecting a level of significance, कि अब जो है हम लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस सेलेक्ट करेंगे। लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस में हमने पहले ही डिस्कस किया था टर्मिनोलॉजी एसोसिएटेड विद hypothesis में कि लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस एक ऐसा लेवल होता है या एक परसेंटेज ऑफ रिस्क होती है जो एक रिसर्चर जो है वियर करने की कैपेसिटी में है अपनी रिसर्च की। कि मान लीजिए मेरी अगर पाँच परसेंट मेरे जो डेटाबेस है वो गलत भी है, पाँच परसेंट जो है वो मेरी सैम्पलिंग गलत भी हो गई है, पाँच परसेंट तक का रिस्क मेरे hypothesis के गलत साबित होने का जो है वो मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ। पाँच से छः हुआ तो मैं उसको नहीं मानूंगा, तो मैं मानूंगा कि कहीं ना कहीं फॉल्ट रह गया, इसलिए जो रिजल्ट्स हैं वो गलत हैं, ठीक है। अगर पाँच परसेंट से कम रहता है, गलती की संभावना पाँच परसेंट है, तो मैं बोलूँगा कि नहीं सारा काम ओके है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी है, we can go with alternate, हम इस डिसीजन को फाइनल कर लेंगे। तो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस का मतलब यही है कि रिस्क बियरिंग कितना है, कितना वो लेवल ऑफ एक्यूरेसी जो है वो मांग रहा है। अगर पाँच परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है मतलब नाइन्टी फाइव परसेंट हमारा सब कुछ एक्यूरेट है, पाँच परसेंट जो है वो इनएक्यूरेट हो सकता है। तीसरा स्टेप इसमें आता है deciding the distribution of test, कि लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हमने सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद बात आती है कि अब टेस्टिंग टेक्निक हम कौन सी लगाएंगे, कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन लगाएंगे। डिस्ट्रीब्यूशन माने टेस्ट कौन सा लगाएंगे। अब वन टेल्ड है कि टू टेल्ड है, पैरामीट्रिक लगेगा कि नॉन पैरामीट्रिक लगेगा, किस तरह का टेस्ट लगेगा, वो डिपेंड करता है हमारा डेटाबेस किस तरह का है। हमने वो रेसो, इंटरवल और वो स्केल्स पढ़े थे, ठीक है, nominal scale, ratio scale, interval scale, ठीक है, तो उनके बेस पे वो सारी चीज़ें भी इम्पैक्ट करती हैं सिलेक्शन ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन को। तो मतलब हम कौन सा टेस्ट इस पे लगाएंगे। तो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस सेलेक्ट करने के बाद जो है हम टेस्ट सेलेक्ट करते हैं जो कि हमारे डेटाबेस के हिसाब से सूटेबल होता है, अपनी मर्जी से कुछ नहीं होता इसमें। इसके बाद स्टेप आता है Selecting a random sample and computing the appropriate value. हम क्या करते हैं फिर, जब हमने ये सारी चीज़ें फाइनलाइज कर ली उसके बाद हम सैम्पलिंग करते हैं। नंबर ऑफ जो भी हमारा सैंपल साइज है 100, 200, 300, 500, 1000, उतना हम कलेक्ट करते हैं। जो जो भी एरिया है हमारा सैम्पलिंग का, जो भी हमारे करैक्टरिस्टिक्स है रिस्पोंडेंट के, उस हिसाब से एक रिप्रेजेंटेटिव सैंपल जो है वो हम पिक करते हैं अपने सैम्पलिंग एरिया में से, पूरी पॉपुलेशन में से कुछ एक सैंपल ड्रॉ करेंगे। फिर उन सैंपल्स के ऊपर हम नेसेसरी कैलकुलेशंस करेंगे, ठीक है, कोडिंग वगैरह, टेबुलेशन वगैरह, ठीक है, एक्यूरेसी वगैरह, वो हल्का फुल्का कैलकुलेशन कंप्यूटेशन हम करेंगे। उसके बाद जो है कैलकुलेशन ऑफ द प्रोबेबिलिटी, फिर हम जो है टेस्ट अप्लाई करेंगे उसके ऊपर जो हमने टेस्ट लगाया। पहले तो हम टेस्ट के हिसाब से उसको फिजिबल करेंगे, उसको एडजस्ट करेंगे, मेंटेन करेंगे टेबल्स को कि किस तरह के हमारी इनपुट की किस तरह से रिक्वायरमेंट है, उस इनपुट को सेटअप करने के लिए सिस्टमेटिकली वो नेसेसरी कैलकुलेशंस किए जाएंगे। उसके बाद कैलकुलेशन ऑफ प्रोबेबिलिटी, फिर हम कैलकुलेट करेंगे कि हमारा टेस्ट के रिजल्ट्स क्या आए, जब हमने टेक्निक अप्लाई की तो क्या रिजल्ट्स हमारे पास जो हैं वो आए। फिर उसके बाद कंपेयरिंग द प्रोबेबिलिटी, फिर एक टेबल वैल्यू जो होती है, पी वैल्यू जिसको बोलते हैं, उसके साथ हम कैलकुलेटेड वैल्यू को, जो कैलकुलेटेड स्टैटिस्टिक्स है हमारी, उसको कंपेयर करेंगे। देखेंगे कि क्या क्राइटेरिया था हमारा, किस क्राइटेरिया की वैल्यू कम आती है, कैलकुलेटेड वैल्यू पी वैल्यू से कम होती है, टेबल वैल्यू से कम होती है, तो एक्सेप्ट करना है कि रिजेक्ट करना है, वो सारे रूल रेगुलेशन हम फॉलो करेंगे। उसके बेसिस के ऊपर हम जो है अपना हाइपोथेसिस या तो रिजेक्ट करेंगे null hypothesis, या एक्सेप्ट करेंगे। उसके तब जाकर के फिर फाइनल जो है वो डिसीजन मेकिंग होती है कि अगर रिजेक्ट होता है तो क्या डिसीजन लेंगे, एक्सेप्ट होता है तो क्या डिसीजन लेंगे। ये था जी हल्का सा प्रोसीजर hypothesis testing का। अब कुछ एक लिमिटेशंस हैं hypothesis testing की, वो डिस्कस कर लेते हैं। देखिए लिमिटेशन का माने क्या क्या कमियां हैं hypothesis testing में, इस पूरे प्रोसीजर में, या hypothesis testing में क्या कितनी गुंजाइश है गलतियां रहने की, कमी रहने की। सबसे पहली जो कमी है, testing is not decision making itself. ये बोलता है कि टेस्टिंग अपने आप में डिसीजन मेकिंग नहीं है। टेस्टिंग से टेस्ट टेस्टिंग से हम सिर्फ ये बोल सकते हैं कि जो हमारे जो ऑप्शन थे, अल्टरनेट थे, नल या अल्टरनेट हाइपोथेसिस के रूप में जो ऑप्शन थे हमारे पास, वो एक्सेप्ट हो रहे हैं कि रिजेक्ट हो रहे हैं। That is the final decision. Acceptance या रिजेक्शन हाइपोथेसिस की वो फाइनल डिसीजन नहीं है। फाइनल डिसीजन जो होगा वो हमारी इंटरप्रिटेशन के हिसाब से होगा, जो हमारी नॉलेज के हिसाब से फिट बैठेगी चीज़। अगर हो सकता है कई बार कैलकुलेशन की वजह से या किसी और वजह से जो है वो टेस्टिंग गलत हो जाए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि फाइनल डिसीजन जो है उसी के ऊपर पूरा बेस्ड होगा। वो हमारी विजडम के ऊपर जो है वो डिपेंड करता है फाइनल डिसीजन या डिसीजन मेकिंग। दूसरा, test do not explain the reason as to why does not does the differences exist say between the mean of two sample. Test कभी भी रीजन को एक्सप्लेन नहीं करता है, रीजन नहीं बता पाता है हमें कि किस वजह से जो है डिफरेंसेस आए।
किस वजह से जो है वो रिजल्ट्स हमारे इनएक्यूरेट आए या जो भी रिजल्ट आए उसकी वजह क्या है, वो टेस्ट नहीं बताता है कभी भी। टेस्ट का काम सिंपल और सिंपल जो है अर्थमेटिकल कैलकुलेशंस करना है, जो भी हम मैनुअली करें चाहे हम सॉफ्टवेयर की हेल्प से करें, बट उसका काम सिर्फ और सिर्फ एक कैलकुलेटेड रिजल्ट देना है। अब उस रिजल्ट के पीछे वो ये नहीं बता पाएगा कि इसके रीज़न क्या हैं, जो रिजल्ट वेरिएशंस हो रही हैं, कम आ रहे हैं ज़्यादा आ रहे हैं, वो रीज़न नहीं बताएगा टेस्ट हमें। टेस्ट सिर्फ कैलकुलेशन करके देगा, वो रीज़न फाइंड आउट करना रिसर्चर का खुद का काम होता है। तीसरा यहाँ पे आता है results of significance test are based on probabilities and as such can not be expressed with full certainty. देखिए जो टेस्ट के रिजल्ट होते हैं वो एक जस्ट गेस होता है, hypothesis अपने आप में ही एक गेस है, टेंटेटिव गेस है, वो प्रपोजिशन है कि ऐसा हो सकता है। अब वो ऐसा हो सकता है वो हमने टेस्ट कैलकुलेशन की हेल्प से जो है वो प्रूव भी कर दिया कि हो सकता है ऐसा, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि वही चीज़ वाकई होगी कि नहीं होगी, उसकी पूरी सर्टेनिटी जो है वो टेस्ट नहीं देता है। हो सकता है कंसी हो सकता है सिचुएशन चेंज हो जाए, कुछ और अनसर्टेनिटी हो जाए बीच में, जिसकी वजह से रिजल्ट हमारे बिल्कुल ही विपरीत चले जाएं या कुछ वेरी हो जाए, तो टेस्ट जो है पूरी सर्टेनिटी नहीं देता है। Statistical inferences based on the significance test cannot be said to be entirely correct evidences concerning the truth of the hypothesis. देखिए टेस्ट क्या बोलता है, hypothesis testing का मतलब ये नहीं है कि जो आपने इन्फ्रेंसेस ड्रॉ किए वो बिल्कुल सिग्निफिकेंट है, बिल्कुल एक्यूरेट है, उनमें कतई गलती नहीं है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन बिहेवियर है वो डायनामिक होता है। सोशल साइंसेस के जो रिस्पोंडेंट होते हैं वो मतलब ऐसे लोग होते हैं जो कभी भी कुछ भी सोच लेते हैं और कुछ भी सोच के उसने रिस्पॉन्स दिए होंगे। हम तो सारा काम कर रहे हैं टेस्ट के जो लगाएंगे वो रिस्पॉन्सेज के हिसाब से लगाएंगे, कैलकुलेशन के हिसाब से लगाएंगे। अब जो सिग्निफिकेंस है रिजल्ट के, जो रिजल्ट्स आ रहे हैं, जो टेस्ट के सिग्निफिकेंस हैं, उसका मतलब ये नहीं है कि हर एक चीज़ उसमें बिल्कुल सौ बटा सौ सही होगी, कुछ ना कुछ गलतियां ज़रूर होंगी और जब गलतियां होंगी उसके लिए हम लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस जो है वो मान के चलते हैं पहले से ही। ये था जी procedure for testing a hypothesis, limitation of a hypothesis testing. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा बहुत ज़्यादा चीज़ इसमें से। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, क्वायरी हो तो कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा अगर नए हैं आप चैनल पे, शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर आपके किसी फ्रेंड, कलीग या किसी और स्टूडेंट या दोस्त किसी को भी इस चैनल की आपको लगता है रिक्वायरमेंट है। Thanks for listening, thanks for watching. अगर क्वायरी है तो मेल कर दीजिएगा S K sankhyan triple six at the rate Gmail dot com पर, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। Thank you, thanks a lot.